Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, केरला स्टेट Counselling के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। इस वीडियो में मैं आपको last date, fees, Cutoff और इसमें अप्लाई कैसे करना है इसके बारे में बताऊँगा। तो हम सब इस बात को जानते हैं कि private medical college की इतनी fees है इंडिया में कि हर एक स्टूडेंट को पे कर पाना मुश्किल हो जाता है। बाउंड्री लाइन पर अच्छे Marks होने के बावजूद भी student in private medical college में fees के कारण admission नहीं ले पाते हैं, क्योंकि इनकी fees करोड़ तक पहुँच जाती है। इंडिया के private medical college में केरला स्टेट के private medical college की fees सबसे कम है, यानी कि ट्यूशन fees सेवन लाख व अदर एक्सपेंस टू लाख है, यानी नाइन लाख पर ईयर, और ये साढ़े चार साल की fees देनी होती है। अब नाइन लाख पर ईयर की fees भी कम नहीं है, लेकिन इससे कम fees का और किसी भी स्टेट में कोई भी private medical college नहीं है जो ओपन स्टेट हो। तो सबसे कम fees वाला ये ओपन स्टेट है। ओपन स्टेट का मतलब यहाँ के private medical college में अदर स्टेट के कैंडिडेट admission ले सकते हैं। यहाँ के private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए 15% seat रिजर्व है, जिसे all india quota कहा जाता है, और ये all india quota 2019 में पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ था। अब जो स्टूडेंट केरला स्टेट में MBBS BDS में admission लेना चाहते हैं, उनके लिए केरला स्टेट में अप्लाई करने के लिए दो बार ही मौका दिया जाता है, इसके बाद registration ओपन नहीं होते हैं। तो ये एक बार तो मार्च अप्रैल में registration ओपन हो चुके थे और अभी फिर से रीओपन हुए हैं, जिनकी लास्ट डेट 23 जून दोपहर 3 बजे तक है। कहने का मतलब ये है कि केरला स्टेट में MBBS BDS counseling के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट 23 जून 23 दोपहर 3 बजे तक है। इसके बाद केरला स्टेट में MBBS BDS में admission के लिए कोई registration ओपन नहीं होगा। तो जो कैंडिडेट केरला स्टेट के अलावा अन्य स्टेट के हैं और वो ओपन कोटा के तहत private medical college में admission लेना चाहते हैं, वो भी केरला स्टेट में अभी registration कर सकते हैं 23 से पहले पहले। और जो केरला क-, स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, जो 85% वहां के government कॉलेज में admission लेना चाहते हैं, वो भी 23 जून तक registration कर सकते हैं। दोबारा से कह देता हूं, इसके बाद कोई मौका नहीं मिलेगा केरला स्टेट में admission के लिए, चाहे कोई private medical college में admission लेना चाहता है या फिर कोई भी government medical college में admission लेना चाहता है।
उनको फॉर्म अभी अप्लाई करना होगा केरला स्टेट के लिए, बाद में registration ओपन नहीं होंगे। मैं आपको फिर से बता देता हूं, एक बार फिर बता देता हूं, केरला स्टेट में MBBS BDS counseling के लिए registration की लास्ट डेट 23 जून 23 दोपहर 3 बजे तक है। इसके बाद कोई मौका नहीं मिलेगा। अब मैं आपको इसकी Cutoff के बारे में बता देता हूं और कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में बता देता हूं। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि केरला स्टेट के Counselling रूल कुछ अलग हैं। एक छोटी सी मिस्टेक भी आपको Counselling से बाहर करवा सकती है। इसकी Counselling के रूल, Fees Structure के बारे में जानकारी हमारी e-book में available है, जिसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने हर एक स्टेट की Counselling प्रोसीजर के बारे में बताया है, चॉइस लिस्ट 2023 में कैसे फिल करनी है, ये सारी डिटेल्स इसमें आपको मिलेगी। ये all india quota, state, ayush, veterinary सभी के लिए available है। इसमें आप देख सकते हैं कि ओपन स्टेट में कितनी Cutoff जा सकती है और आप कहां तक admission ले सकते हैं। इसमें all india quota में चॉइस लिस्ट भी दी गई है कि 2023 में आपको कैसे चॉइस फिल करनी है। अब मैं आपको बताऊं कि इसमें Cutoff क्या रह सकती है, ओपन कोटा के लिए Cutoff क्या रह सकती है केरला स्टेट की। तो केरला स्टेट में government कोटा की जो 85% कोटा के लिए है, जो केरला स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट admission लेते हैं, उनकी Cutoff तो हाई रहती है। Kerala state high Cutoff वाले स्टेट में आता है। लेकिन जो ओपन स्टेट हैं, जहां के private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं, तो जो 9 लाख रुपए की fees है उसके लिए लास्ट राउंड की Cutoff 450 मार्क्स रह सकती है। लास्ट राउंड होते हैं mop up राउंड और stray vacancy round. तो mop up और स्ट्रे की जो Cutoff है वो 450 मार्क्स तक रह सकती है, यानी 450 मार्क्स तक लास्ट राउंड में इस स्टेट में कॉलेज मिल सकता है। लेकिन आपको इसके लिए अदर स्टेट की Counselling के साथ साथ कैसे एलिजिबल रहना है ये इस पर डिपेंड करता है। अदर स्टेट कैंडिडेट को एलिजिबल रहने के लिए इसमें first round, second round, mop up rounds के रूल्स फॉलो करने होंगे। तो मैं फिर से बता देता हूं, इसके लास्ट राउंड की Cutoff 450 मार्क्स रह सकती है। अब इसमें अप्लाई कैसे करें, तो जिन कैंडिडेट ने केरला स्टेट के 23 के लिए ऑलरेडी registration कर रखा है, जो पहले registration ओपन हुए थे, उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है।
अभी वो कैंडिडेट यहाँ फ्रेश registration कर सकते हैं जिन्होंने पहले registration नहीं किया है। जो मार्च अप्रैल में registration ओपन हुए थे उस समय registration नहीं किया है, वो फ्रेश कैंडिडेट ही यहाँ पर registration करेंगे। अब ये registration कैसे करेंगे वो मैं बता देता हूँ। C double E dot Kerala dot G O V dot in पर विजिट करेंगे आप, इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें K E A M twenty three new application पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये आपके जो स्टेप्स होंगे वो होंगे registration की, फिल application form की, पे application form करना है, अपलोड डॉक्यूमेंट्स, इमेज करनी है आपको, फोटो, सिग्नेचर वगैरह और सर्टिफिकेट अपलोड करने हैं और फिर प्रिंट ले लेना है। तो इस प्रकार से अब इस साइट पर जैसे ही आप registration करेंगे तो इसमें अगर आप पहली बार registration कर रहे हैं तो रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे और आपने पहले registration कर, कर लिया तो कैंडिडेट लॉगिन पर करेंगे। तो रजिस्टर हेयर पर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा कि आपको पांच स्टेप में ये फॉर्म कंप्लीट करना है। डिक्लेरेशन पर सभी चेक बॉक्स पर चेक करने के बाद में प्रोसीड फॉर registration पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर registration के लिए डिटेल्स फिल करनी है और रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करेंगे आपके पास में ये डिटेल आ जाएगी कि क्या आपने इसको एडिट करना है या सबमिट करना है, तो आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके एप्लीकेशन नंबर शो हो जाएंगे, यहाँ पर आपका नंबर शो हो जाएगा एप्लीकेशन नंबर, और proceed to fill application form पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे, सेलेक्ट course में अगर MBBS BDS में admission लेना चाहते हैं तो medical पर क्लिक करेंगे, सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद बेसिक डिटेल्स यहाँ फिल करेंगे और बेसिक डिटेल फिल करने के बाद आप ये पांच स्टेप कंप्लीट करके, यानी कि चार स्टेप आपको कंप्लीट करने हैं, पांचवें स्टेप में आपको application form का प्रिंट ले लेना है। जो पांच स्टेप मैंने बताई है आपको, registration की स्टेप है फर्स्ट वाली, उसके बाद में दूसरी स्टेप बेसिक डिटेल्स की है, फिर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, फोटो सिग्नेचर इमेज अपलोड करने हैं, उसके बाद में registration fees पे करनी है और लास्ट में प्रिंट ले लेना है। अब आपको प्रॉब्लम कहाँ आ सकती है इस फॉर्म में, तो इस फॉर्म में नेटिविटी प्रूफ के लिए आप पासपोर्ट अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास पासपोर्ट है तो पासपोर्ट अपलोड कर सकते हैं। नेटिविटी में आप यहाँ एन के टू शो करेंगे। एन के टू का मतलब है नॉन केरलाइट, आप इसमें शो करेंगे यहाँ पर। तो इसमें आपने यहाँ पर इसके लिए जो प्रूफ देना है वो प्रूफ है, या तो आप नेटिविटी के लिए ट्वेल्थ की मार्कशीट दे सकते हैं या फिर आप यहाँ पर ये एक स्कूल का परफॉर्मा दिया हुआ है, ये सर्टिफिकेट स्कूल से जहाँ से आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है उस सर्टिफिकेट के परफॉर्मा पर सिग्नेचर करवा के, प्रिंसिपल के सिग्नेचर करने के बाद इसको अपलोड कर सकते हैं या फिर आप पासपोर्ट कर सकते हैं नेटिविटी प्रूफ के लिए। तो ये तीन डॉक्यूमेंट्स आपके लिए एलिजिबल है। मैं तो यहाँ पर कहूँगा कि आपके पास में ट्वेल्थ की मार्कशीट हर एक स्टूडेंट के पास होती है, तो आप ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड कर दें, वो सबसे अच्छा तरीका है यहाँ पर। तो ये जानकारी थी केरला के registration के बारे में। ये registration आपको अभी करना है, अगर केरला स्टेट में admission लेना है तो बाद में कोई मौका नहीं दिया जाएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। Counseling रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।